हेलो बच्चों, Career Platform में आप सबका स्वागत करता हूं। मैं हूं विनोद और आज हम डिस्कस करेंगे आपके सामने कि JEE 2024 में जो मेंस एग्जाम हुआ है उसमें कई बच्चे क्या हुआ है कि क्वालिफाई कर गए एडवांस के लिए, क्योंकि जनरल से 93.4 समथिंग जो है परसेंटाइल अगर आया था JEE mains में तो वो एडवांस के लिए क्वालिफाई कर गया, यानी 94% जनरल से एबव पे वो क्वालिफाई कर गया एडवांस के लिए। लेकिन हुआ क्या बच्चों के साथ, कई सारा बोर्ड्स हमारे देश में ना अलग अलग मार्किंग है। जैसे अगर हम बात करें बिहार board का अलग मार्किंग स्कीम है, स्टेट board जितने भी हैं जैसे हरियाणा का अलग मार्किंग स्कीम है, यूपी का अलग मार्किंग स्कीम है, cbse बोर्ड्स की मार्किंग स्कीम अलग है। तो इसके कारण क्या होता है कि कई बच्चे एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से किया, अपने बोर्ड्स को भी मैनेज किया, JEE mains भी क्वालिफाई किया, मतलब एडवांस के लिए भी क्वालिफाई किया, लेकिन किसी कारणवश वह चूक हो गई कि 12th में ना 75% को जो क्राइटेरिया है उसको क्रॉस करना है, 75% कम से कम 12th में MARKS चाहिए। वो नहीं आने के कारण बच्चे का सपने चूर हो गए, सपने पे जो क्या हुआ, ठीक अधूरे रह गए। ठीक है, मतलब जो सपना देख रहे थे वो सपना पूरा नहीं हुआ, उसमें कहीं ना कहीं कमी रह गई। क्यों कि JEE advanced के लिए आपने क्वालिफाई कर गया लेकिन 12th में 75% MARKS नहीं आया। तो बच्चों इसलिए इस चीज के लिए आप चिंता ना करें। मेरा मानना यह है, मैं अभी आपको बताता हुई हूं। यहाँ पर देखिए, board me 75% se kam MARKS आए तो क्या करें। तो सबसे पहले चिंता करना छोड़ दीजिए आप, डोंट वरी, ठीक है। चूक होती है, ऐसा नहीं कि आपके साथ हुआ है, कई बच्चों के साथ हो जाता है। बहुत अच्छे से मैनेज भी करता है, 12th का बहुत अच्छे से board की तैयारी किया, JEE की तैयारी किया। कई बार क्या होता है कि हम board पर उतनी ध्यान नहीं दे पाते जितने JEE mains के, क्योंकि दोनों एक साथ आता है एग्जाम, एक दो महीने के गैप पे, और उसमें हमारी चूक हो जाती है। कई बार हम board का अच्छी तैयारी किए, खूब बढ़िया कॉपी लिखे, ठीक है, फिर भी हमारी रह जाती है। हमारे इंस्टीट्यूट में भी एक बच्चा ऐसा है इस साल 2024 का कि उसका जो है ना 73% ही MARKS आए board में, लेकिन 94.94% से ज़्यादा JEE advanced में के लिए मतलब मेंस में आया, जो एडवांस 26 मई को दिया है। तो मैंने उसको यही सजेस्ट किया कि आप एक बार रीटेस्ट दे दीजिए, ठीक है, जो भी पेपर में आपके कम MARKS आए हैं, ठीक है, इंप्रूवमेंट जिसको बोलते हैं, और अगर उससे बढ़ जाए तो, तो अच्छी बात है, नहीं तो समझ लीजिए, समझिए है कि नहीं कि एडवांस के लिए, ठीक है, उतना फिट नहीं बैठेगा, ठीक है। लेकिन अगर मान ले नहीं बैठेगा तो क्या उसका लाइफ खराब हो गया? नहीं, इसके लिए चिंता नहीं करना। मैं आपको बताता हूं, देखिए सबसे पहले क्या होता है कि इसका कंडीशन समझिए। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हूं मैं, interested candidate must pass their class twelfth board exam with a minimum of 5 subject and 75% aggregate. देखो कंडीशन क्या था JEE के लिए कि आपको कम से कम 5 सब्जेक्ट में मतलब 75% से कम MARKS नहीं होनी चाहिए iit के लिए, मतलब एडवांस के लिए, ठीक है। तो 75% से कम नंबर नहीं होना चाहिए। तो बहुत सारा मैंने बच्चे ये बोलते हैं, हमसे पूछते भी हैं कि क्या सर मेरा इस साल 75% नंबर कम ही आया, 73 आया, तो क्या मैं जो ये एनआईओएस board होता है ना, ओपन ओपन से जब हम करते हैं, तो इस ओपन से मैं क्या करता हूँ कि ट्वेल्थ का पेपर दे देता हूँ, वही दिखा दूंगा। ये देखो एनआईओएस से है ना, ओपन से आप ट्वेल्थ कर लेता हूँ और उससे मैं ओपन से करने के बाद मैं वो रिजल्ट 75% से ज़्यादा MARKS आएगा, मैं iit JEE में एडवांस में एडमिशन ले लूँगा। तो देखो बच्चों, यहाँ पर एनआईओएस में क्या है, इसके Website पे जब आप देखेंगे तो अगर आपने ट्वेल्थ लिया और 75% से कम नंबर आया, यानी पास तो कर गए, फिर दोबारा अगर एनआईओएस से फॉर्म भरते हैं तो उसमें कंडीशन ये है कि आप चार ही सब्जेक्ट मैक्सिमम भर सकते हैं, ये ध्यान रखना है। तो जबकि यहाँ पर कह रहा है पांच सब्जेक्ट, तो ये मान्य आपका नहीं होगा, ठीक है। पांच सब्जेक्ट कम से कम होना चाहिए, लेकिन उसमें कंडीशन है कि आप चार ही सब्जेक्ट भर सकते हैं, तो ऐसा ना करें, ठीक है। इसमें ये वैलिड नहीं रहेगा आपका सर्टिफिकेट फिर, ठीक है। क्योंकि होता क्या है ना, नंबर देखो चूक होती कैसे है, स्टेट, हर स्टेट का अपना board है, ठीक है, और अपने board का जो है ना मार्किंग स्कीम अलग अलग होता है, इसीलिए परसेंटेज कम हो जाती है, ठीक है। और कई बार होता है, कई बार रीचेक भी हम करवाते हैं ना उसको दोबारा, तो उसमें क्या होता है ज़्यादा नंबर आ जाता है और हम वहाँ से निकल जाते हैं। तो इस बार एप्लीकेशन काफ़ी गए हैं क्योंकि कुछ बोर्ड्स की तरफ भी लापरवाही हुई है। मुझे लगता है ग्यारह बारह हज़ार cbse के board के पास रीचेक के लिए गया है, ठीक है। अब रीचेक होगा, बहुत नंबर बढ़े भी हैं, किसी को ऐड करने में गलत कर दिया, किसी के MARKS देने में गलत कर दिया, ये लापरवाही के कारण जो है इतने एप्लीकेशन गए हैं, बहुत बच्चों का करियर खराब हुआ इसमें, ठीक है। तो उस खैर जो भी हुआ है चिंता नहीं करना। देखिए सबसे पहले मैं ये बता रहा हूँ कि अगर board में नंबर कम आए ना तो आप घबराइए नहीं। देखिए होता क्या है, 75% का जो क्राइटेरिया है ना वो किसके लिए पता है, ये iit के लिए है, nit के लिए और ट्रिपल आईटी के लिए है। JEE advanced आप दे सकते हैं, लेकिन जो iit है, nit है, इस कुछ कॉलेज ऐसे हैं जहां पे 75% चाहिए ही चाहिए। जैसे ट्रिपल आईटी है तो ट्रिपल आईटी में 75, जैसे ट्रिपल आईटी हैदराबाद 75% MARKS अगर आपका ट्वेल्थ में है तभी आपको एडमिशन मिलेगा, क्योंकि वो कंडीशन दिए हुआ है। लेकिन कुछ ट्रिपल आईटी ऐसे जैसे ट्रिपल आईटी बेंगलोर है, उसमें 75% से नंबर कम भी रहेगा तो आपका एडमिशन मिलेगा। देखिए जब हम पढ़ते थे ना तो उस समय 55% MARKS हुआ करता था, ट्वेल्थ में चाहिए, बस पासिंग MARKS चाहिए। कुछ दिन के बाद मैं देखा हूँ 60% का क्राइटेरिया लगाया, उसके बाद दे दिया 75% का। तो देखो भीड़ तो बढ़ता ही है, तो जैसे जैसे अपनी भीड़ बढ़ती है उसी अनुसार से अपना कंडीशन लगाते हैं, ठीक है। तो आपका अगर iit JEE में की तैयारी कर रहे हैं और ट्वेल्थ में MARKS कम आ गए तो ऐसा नहीं सोचिए कि आपका जो है ना फ्यूचर खराब हो गया, ऐसा नहीं है। आपको कुछ iit में नहीं मिलेंगे, कुछ nit में नहीं मिलेंगे, ठीक है, कुछ ट्रिपल आईटी में नहीं मिलेंगे, कुछ में तो मिल सकता है ना एडमिशन। जैसे अगर आप CUET का इस बार जो है, जैसे आपका ट्वेल्थ करने के बाद CUET का एग्जाम देंगे तो CUET के बेसिस पे भी अच्छे अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में आपका एडमिशन हो सकता है। तो कोई जरूरी नहीं कि nit में नहीं मिलेगा और iit में एडमिशन नहीं मिला तो मेरा लाइफ खराब हो गया, ऐसा कभी मत सोचिए। आप CUET का एग्जाम दीजिए, उसके स्कोर कार्ड पे भी अब जो है बहुत अच्छे अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिलने लगा है।
अगर CUET, IPUCET, जैसे इंद्रप्रस्थ दिल्ली का जो है आईपी का, उसका भी एग्जाम दीजिए, उसके थ्रू भी बीटेक में अच्छे कॉलेज एडमिशन होगा। क्योंकि देखिए एक तो होता है सेंट्रल का यूनिवर्सिटी, एक होता है स्टेट का यूनिवर्सिटी। दिल्ली गवर्नमेंट का स्टेट यूनिवर्सिटी हो गया ये, आईपी क्या हो गया, इंद्रप्रस्थ, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली सरकार, स्टेट सरकार की यूनिवर्सिटी है। उसके अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेज है इंजीनियरिंग करने के लिए, वहां से भी आप एग्जाम दे करके वहां से भी आप एडमिशन ले सकते हैं। उसके साथ देखिए मैं बताता हूँ, जैसे बिहार में क्या होता है, अगर हम बिहार स्टेट की बात करें तो बिहार में एक board होता है B C, B C E C E B dot Bihar dot G O V dot in करके, बी सी सी के साइट पर जा करके वहां से आप फॉर्म उसका भरिए, ठीक है, बी सी सी का। और बिहार सरकार का जो, अ, इंजीनियरिंग कॉलेज है, भागलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज है, M I, M I T Muzaffarpur है, तो भागलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज बहुत अच्छी इंजीनियरिंग कॉलेज है, बिहार में बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेज है, उसमें बी सी सी वहाँ निकालिए और गवर्नमेंट कॉलेज में इंजीनियरिंग कीजिए, वहाँ से आप वहाँ से भी आप इंजीनियरिंग करके अच्छे जगह प्लेस हो सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे हमारे देश में ना Deemed University है, Deemed University जो ऑटोनोमस होते हैं, वहां से भी आपकी जो है ना आप, अ, JEE के मेंस के बेसिस पे, अगर एडवांस के लिए नहीं हुआ तो मेंस में तो आपने स्कोर किया है ना, उस बेसिस पे आपको Deemed University में एग्जाम एडमिशन मिल जाएगा। या Deemed University का ना अपना खुद से, जैसे आप बात करें हैं वी आई टी वेल्लोर का, जैसे आप एस आर एम यूनिवर्सिटी का आप साउथ में है, ठीक है, और सिंह मोई करके ऐसे करके है साउथ, बहुत अच्छे अच्छे थापर है, पटियाला है, उसके बिट्स पिलानी है, कई सारे इंजीनियरिंग कॉलेज है। वहां पे जो है ना आप उसकी खुद की फॉर्म भर सकते हैं या आप इसके स्कोर के JEE mains के स्कोर के बेसिस पे भी आप एडमिशन ले सकते हैं। बहुत सारा प्राइवेट कॉलेज है, अच्छी अच्छी कॉलेज है, ठीक है, रैंक अच्छी है, रैंक है, iit से iit के टक्कर में कॉलेज है, उस कॉलेज में जो है आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो घबराए नहीं कि मैं अगर JEE में हमारा खराब हो गया तो मेरा लाइफ खराब हो गया। देखो बच्चों, एक जीवन में ना एक गल-, एक जगह गलती हो जाने से, गलती क्या हुई, आपने तो पेपर का अच्छे से तैयारी किया, पेपर और किसी कारण से चूक हो गई, तो इसका मतलब नहीं कि आपका फ्यूचर खराब हो गया। आपके पास ये है ना, बहुत आगे निकल सकते हैं आप, ठीक है, बहुत आगे निकल सकते हैं। मेरी गारंटी, हम आपको गारंटी देते हैं। इसीलिए 75% से नंबर अगर कम आता है 12th में तो घबराइए नहीं। दो ऑप्शन है आपके पास, पहला या तो नेक्स्ट ईयर 12th करके आप फिर से एग्जाम दे करके अपना पेपर दीजिए। दूसरा ऑप्शन है उसी साल कुछ कॉलेजेज में आपको रोक देगा, बाकी कॉलेज में तो नहीं रोक सकता है ना, वो एग्जाम देकर के अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए। या अगर 75% से कम आया तो सारे जगह तो नहीं रोका, जैसे ट्रिपल IT अगर सपोज, सपोज करो हैदराबाद में नहीं है एडमिशन मिल रहा है, बेंगलोर में तो मिल जाएगा ना, वहां तो नहीं है कंडीशन, क्योंकि और अगर आप कैटेगरी से है, जैसे जनरल से है तो 75%, अगर कैटेगरी एस सी एस टी या पीडब्ल्यू डी में है तो 75% पे काम हो जाएगा आपका। तो आप घबराते क्यों है? हमारे कोचिंग में भी ऐसा हुआ है, छतरपुर ब्रांच में हुआ है ऐसा, एक बच्चे ने 73% ही MARKS लाए। मैंने कभी कभी सोचा भी नहीं था कि इतने कम नंबर आएंगे, लेकिन उधर मेंस के लिए एडवांस के लिए जो है सो क्वालिफाई एडवांस दिया 26 मई को।
तो इसीलिए घबराइए नहीं, बहुत बच्चे घबरा जाते हैं, ठीक है। इसीलिए मेंस के लिए एकदम हिम्मत के साथ आप जो है ना तैयारी कीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। और ये भी सोचते होंगे, कई बार मैं पल, कुछ पेरेंट्स से भी सलाह कर देता हूँ, पेरेंट्स को भी, कि बच्चा का जब किसी कारण से चूक हो जाती है तो उसको डांटिए नहीं। बहुत पेरेंट्स क्या करते हैं, डांटने हैं तुम निकम्मा है, तुम ये नहीं कर सकते हो, तुम वो नहीं कर सकते हो, बहुत सारे चीजें बोल बोल करके उसको डिप्रेस कर देते हैं। प्लीज ऐसा मत कीजिए, ठीक है। बच्चा बहुत अच्छा कर सकता है, किसी कारण से चूक होगी तो क्या बात है, फिर से दोबारा करेंगे, है ना, ये ध्यान रखना है। देखिए cbse board हो चाहे स्टेट board हो, कोई भी board हो, सबके मार्किंग स्कीम अलग अलग होती है। और किसी में किसी board में तो आपको 93, 94 बट board में टॉपर हो जाते हैं, और cbse में तो है कि ना सौ सौ परसेंट पहुंच जाता है, ठीक है। और 93 पे स्टेट में टॉप करते हैं। तो बताइए अगर देखें दोनों का कंपेयर, मार्किंग स्कीम अलग अलग हो गई ना, यहाँ टॉपर को भी नहीं आया इतना परसेंट नंबर जितना cbse के जनरल स्टूडेंट पे आए। तो इसीलिए घबराए नहीं। सबसे पहले मैं बता देता हूं, यहां पे अगर हम board की बात करें ना, किसी किसी बच्चों को अगर board में 75% से ज्यादा आ गया मान लिया जाए, और किसी का 75 से कम आ गया, तो ना घबराए, ठीक है। इनके भी एडमिशन मिलेंगे अच्छे जगह, ठीक है, और इनके भी एडमिशन मिलेंगे अच्छे जगह। बस अंतर यह है कि ये iit में जाएंगे, इसके लिए कहीं पे बैरियर नहीं होगा, किसी भी iit में जाकर एडमिशन ले सकता है। हाँ, इनके लिए कुछ बैरियर मिलेगी, ठीक है, तो कोई बात नहीं, जहां जहां बैरियर है उसको छोड़ देंगे, बाकी में तो एडमिशन ले सकते हैं ना, तो क्यों घबरा रहे हैं आप, ठीक है। तो इसी लेकर के ध्यान रखिएगा इस चीज को। तो मेरा आशा है, है कि नहीं, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरा जो बोलने का तरीका था और पर्पस था वो आपको एक तरह से मोटिवेशन देना, ठीक है, और आप लोगों को सही रास्ता, सही सलाह देना कि board में कम नंबर आने पे भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो मैं आशा करता हूं आपका करियर बहुत अच्छा हो। Wish you all the best, thank you career platform, ठीक है। और देखिए हमारा जो है ना, अगर कोचिंग सेंटर में अगर किस कोई भी स्टूडेंट को अगर तैयारी में ऑफलाइन ब्रांचेज में अगर आकर पढ़ना चाहते हैं हमारे यहाँ पे, अगर मतलब कोचिंग लेना चाहते हैं, तो दिल्ली के अंदर छतरपुर, मेहरौली, महिपालपुर और हौज खास विलेज डियर पार्क के सामने है, ठीक है। इतनी जगह हमारे सेंटर अभी रनिंग में है। किसी भी ब्रांच में आकर के आप कोचिंग ले सकते हैं और हम प्रॉपर तरीके से पूरी फाउंडेशन से लेकर एडवांस लेवल तक की आपकी JEE की तैयारी करेंगे। हमारे पास जो बेस्ट टीचर का जो, जो एक टीम बना हुआ है, सारे nit और iiit से टीचर्स हैं और उनके टीम, वो टीम बना करके हम आपको तैयारी करवाते हैं, ठीक है। तो wish you all the best, thank you career platform.